हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो एप्लीकेशन है बहुत amazing होने वाली है। इस वीडियो को आपको एंड तक देखना है। एंड तक देखेंगे तो काफ़ी इन्फॉर्मेशन यहाँ से आप प्राप्त कर पाएंगे। ओके दोस्तों, काफ़ी इन्फॉर्मेशन यहाँ से कलेक्ट कर पाएंगे। तो क्या है आज की एप्लीकेशन, क्यों amazing होने वाली है वीडियो, मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है। ओके दोस्तों, इनकेस अगर वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब भी करना है आपको और बेल आइकन को भी दबा देना है और कमेंट करके बताना है वीडियो कैसी लगी। ओके दोस्तों, चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं स्टार्ट। दोस्तों आपके मोबाइल में बहुत सारे आपको ब्राउज़र मिल जाते हैं, जैसे कि क्रोम मिल जाता है, कुछ ब्राउज़र ऐसे होते हैं जो आप इंस्टॉल कर लेते हैं, जैसे कि फायरफॉक्स हो गया और भी बहुत सारे हो गए। आजकल तो जियो ब्राउज़र भी आ गया है। ओके दोस्तों, लेकिन दोस्तों मैं आपको एक ऐसा ब्राउज़र बताने वाला हूँ जो कि काफ़ी amazing है, जिसे आप इजीली बहुत अच्छी तरीके से यूज़ कर सकते हो। इसके बहुत सारे एडवांटेज हैं। मैं उस ब्राउज़र के आपको बहुत सारे फ़ायदे बताने वाला हूँ। ओके दोस्तों, आप उसे यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, आपको क्या करना है, सबसे पहले प्ले स्टोर पे जाना है इस ब्राउज़र के लिए। और प्ले स्टोर पे जाने के बाद आपको क्या करना है, सर्च करना है Cake Browser. ये ब्राउज़र आपको इस तरीके से आइकन के साथ मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं इसका नाम है cake web browser free V P N fast private ad block. इसके नाम में ही काफ़ी कुछ आपको समझ में आ गया होगा। ओके दोस्तों, चलिए मैं इसकी बात करता हूँ और बताता हूँ इसमें क्या क्या अच्छी बातें हैं और क्या क्या इसके एडवांटेज हैं। इसको आप ओपन कर लीजिएगा दोस्तों। आप जिस जैसे ही इसे ओपन करेंगे तो दोस्तों सबसे पहली बात तो ये आपसे अपग्रेड करने के लिए बोलेगा। अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो ख़रीद सकते हैं, अदरवाइज़ ऐसी कोई नेसेसरी नहीं है कि आप इसे ख़रीदना चाहें। ओके दोस्तों, अगर नहीं खरीदना चाहते, फ्री यूज़ करना चाहते हैं, फ्री यूज़ कर सकते हैं। अब मैं बताता हूँ इसके फ़ायदे क्या क्या हैं। ओके दोस्तों दोस्तों सबसे पहली बात तो यहाँ पे आप इजीली वी पी एन चालू कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं सर्च और वेबसाइट का ऑप्शन है, इसके बगल में एक पर्पल कलर का आइकन है, इस पर क्लिक कीजिएगा। और यहाँ पे जैसा कि लिखा हुआ कि एक browser wants to set up a V P N connection that allow it sub monitor to monitor network traffic only except if you trust the source. Okay दोस्तों, अगर आप ट्रस्ट करते हैं तो यहाँ पे वी पी एन चला सकते हैं। सबसे बड़ी बात, इस मोबाइल में आपको डिफ़ॉल्ट वी पी एन मिल जाता है। ओके दोस्तों, इसके अलावा और क्या क्या खास है मैं आपको धीरे धीरे बताऊंगा। यहाँ पे जाके इजीली आप सर्च कर सकते हैं और यहाँ पे जाके आप इजीली प्राइवेट मोड पे सर्च कर सकते हैं। इन केस अगर आपको कोई चीज़ का मतलब नहीं पता तो आप यहाँ पे वॉइस रिकॉर्ड करके भी यहाँ पे सर्च कर सकते हैं, डिनाई कर सकते हैं, अलाउ कर सकते हैं और बोल के भी सर्च करना चाहें तो कर सकते हैं। ओके दोस्तों, और क्या क्या अच्छी बात है इस ब्राउज़र में मैं आपको बता देता हूँ।
दोस्तों जो भी आपको डाउनलोड वगैरह करना है वो तो आपको यहाँ पे ऊपर से देखने को मिल ही जाएगा। डाउनलोड का आइकन है, सेटिंग में जाके आप अगर कुछ करना चाहते हैं तो सेटिंग में जाके चेक कर सकते हैं ईजीली। ओके दोस्तों, सेटिंग पे क्लिक करके। अब दोस्तों यहाँ पे और अच्छी बात क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे प्राइवेट विंडो का ऑप्शन है। ओके दोस्तों, अब प्राइवेट विंडो में जाके अब आप जो भी आपको प्राइवेसी से भरा हुआ कोई काम कुछ भी सर्च करना है, व्हाटएवर आपको जो भी सर्च करना हो आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। इन केस अगर आप यहाँ पे भूल जाते हैं आपने जो भी आपको प्राइवेट विंडो में सर्च किया था और आप अपने दोस्त वगैरह के पास जाते हैं तो बूम, उनके सामने आपने जो प्राइवेट पे सर्च किया है वो खुल जाता है। तो दोस्तों ये आपकी प्राइवेसी के साथ थोड़ी खलल हो जाएगी। तो यहाँ पे एक ऐसी सेटिंग आपको देखने को मिल जाती है, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं, automatically close all private tabs if Cake has been close for three minute. Three minute के लिए इस सेटिंग को आप ऑन कर दीजिए, आपको परमानेंटली ऑन कर देना है। और अगर आपका Cake Browser तीन मिनट के लिए बंद है तो आपकी जो प्राइवेट विंडोज़ हैं वो ऑटोमेटिकली हटा देगा। यहाँ पे जाके आप कुछ भी सर्च करना चाहते हैं सर्च कर सकते हैं। ये सेटिंग आपकी चालू है और आप इजीली यहाँ पे काम कर सकते हैं। तो काफ़ी कूल है ये एप्लीकेशन, इसे आप यूज़ कर सकते हैं, यूज़ कीजिएगा, बहुत अच्छी लगेगी ये एप्लीकेशन। मुझे जनरली बहुत अच्छी लगी ये एप्लीकेशन, तो आप भी इसे यूज़ कर सकते हैं। वी पी एन यहाँ पे डिफ़ॉल्ट मिल जाता है तो यूज़ कर सकते हैं, तो काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है। और यहाँ पे एड ब्लॉकिंग का सिस्टम भी आपको मिल जाता है। एड ब्लॉकिंग का कहने का मतलब है दोस्तों यहाँ पे ऑटोमेटिकली एड ब्लॉक आपको हो जाते हैं। आपको वेबसाइट पे जाके कोई भी थर्ड पार्टी ऐप्स नहीं ऐड नहीं मिलते हैं और आपको वो ऐड ब्लॉक करने के लिए कुछ नहीं करना है। स्टार्टिंग में ये आपसे जब आप इंस्टॉल कर लेंगे आपसे ऐड ब्लॉक करने के लिए बोलेगा। अब आप किसी भी वेबसाइट पे जाएंगे, किसी भी वेबसाइट पे, चलिए मैं सर्च कर लेता हूँ, जैसे कि मैंने शायरी सर्च किया है। ओके दोस्तों, तो अब मैं किसी वेबसाइट पे जाऊँगा तो हो सकता है मुझे, हो सकता है नहीं, ऐसा ही होगा, मुझे एड्स वगैरह देखने को नहीं मिलेंगे। क्यों नहीं मिलेंगे? क्योंकि मैंने ऐड ब्लॉक कर रखे होंगे। अदरवाइज़ मैंने नहीं कर रखे होंगे तो मुझे ऐड देखने को मिलेंगे। ओके दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं, अभी मुझे देखते हैं ऐड आते हैं कि नहीं। देख सकते हैं दोस्तों ऐड यहाँ पे नहीं आ रहे हैं, शायद मैंने स्टार्टिंग में ही बंद कर दिए थे। ओके दोस्तों, और अगर यहाँ पे मुझे देखने को मिलते तो हो सकता था मैंने बंद नहीं किए हों। ओके दोस्तों, तो ये बहुत अच्छी एप्लीकेशन है। ये फालतू के जो थर्ड पार्टी ऐप एड्स हैं उनको भी स्टार्टिंग में ही कर देता है ब्लॉक। ओके दोस्तों, तो काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है, यूज़ कीजिएगा, मज़ा आएगा अगर आप इस एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे तो। ओके दोस्तों, तो काफ़ी कुछ इस एप्लीकेशन में देखने को मिला होगा, अच्छी लगी होगी एप्लीकेशन। इनकेस अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही amazing टिप्स, ट्रिक्स और नई नई ऐप्स के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।